नमस्कार, आप देख रहे हैं Pragati Media. आज है छठी पूजन। कुछ दिन पहले दीपावली गई है। दीपावली जो थी कृष्ण पक्ष में थी। कृष्ण पक्ष के छठवें दिन छठी पूजन आती है, जो कि शुक्ल पक्ष होता है। कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की छठवीं के दिन आज है छठी पूजन। यह त्यौहार बहुत ही धूमधाम से पूरे भारतवर्ष में मनाया जा रहा है। वैसे ये त्यौहार ज़्यादातर बिहार, झारखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश व नेपाल के तराई क्षेत्रों में मनाया जाता है और इसको बिहारी बहुत ही धूमधाम से और बहुत ही तरीके से इस त्यौहार को मनाया जा मनाते हैं। इस त्यौहार पे बिहारियों के लिए ये सबसे बड़ा त्यौहार होता है और यही एक ऐसा त्यौहार है जो कि वैदिक परंपरा के तरीके से देखें तो यही एक ऐसा त्यौहार है जिसको बहुत ही तरीके से आज भी बनाते हैं। तो हम सबसे पहले जानते हैं कि ये छठी का त्यौहार होता क्या है और इस दिन ऐसा ये छठी का शुरुआत कहाँ से हुई। तो पुराने काल में देवता और असुरों का युद्ध हुआ था। देवता और असुरों के युद्ध में देवता हार गए थे और असुरों की विजय हुई थी। तब देवता की माता अदिति ने छठी माता की आराधना की और उनसे पुत्र की मनोकामना की कि उनको तेजस्वी व यशस्वी पुत्र हो, जिससे कि वह देवताओं देवता जीत जाए, असुरों पर विजय कर ले। छठी पूजन के बाद में उन्हें एक पुत्र हुआ जिसका नाम था त्रिदेव आदित्य भगवान, जिसके कारण उनको देवताओं को असुरों पर विजय मिली। तब से ही यह छठी पूजन की शुरुआत हो गई है और बिहारी इसको बहुत ही धूमधाम से मनाते हैं आज भी। और उनकी यही कामना रहती है कि वह जो भी कामना करना चाहते हैं वह उनकी कामना पूर्ण हो जाए। और इससे हमने ज़्यादातर देखा भी है, जो भी आप कामना करते हैं वह पूर्ण भी हो जाती है। इसी के चलते बिहारी को छोड़ के और जाति के लोग भी इस पूजन को करने लगे हैं और ये बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस दिन महिलाएं बहुत ही एक अनुष्ठान तपस्या करती हैं, जो कि पानी में खड़े होके या कई तरीकों से वो पूजन करती हैं। यह चार दिन का पर्व होता है। इसमें बिना पानी का व मुख्य रूप से व्रत रहना पड़ता है। और इस दिन जैसे ऋग्वेद में सूर्य पूजन, उषा पूजन व आर्य परंपरा के अनुसार बिहार में यह पर्व मनाया जाता है। इस दिन की बात करें तो यह पर्व इतना धूमधाम से मनाया जाता है कि बिहारी अगर कहीं भी हो तो इस पर्व को मनाने के लिए वो अपने स्थान पर जरूर आएगा। आज के दिन माता है छठी पूजन करती हैं, जिसमें धरती, अग्नि, वायु, उषा व उनकी बहनों की यह आराधना करती है। और हम आपको यही कोशिश करेंगे, अगर हम पे हो सका, अगर हमने प्रयास हम अपना यही करेंगे कि आपको आज छठी पूजन की थोड़ी बहुत झलक दिखा दिला सकें और आप भी देख सकें कि छठी पूजन किस तरह से बनाया जाता है और छठी पूजन के दिन किस तरह से महिलाएं इस पर्व को मनाती हैं और किस तरह से धूमधाम मची रहती है। बिहारियों के लिए देखा जाए तो ये सबसे बड़ा और सबसे मुख्य त्यौहार माना गया है छठी पूजन। धन्यवाद। आगे देखते हैं छठी पूजन के बारे में।